यह औनियन श्लाइस हैं तो थमाल ओनियन श्लाइस जिंजर गार्लिक पेस्ट 1-1 तेबल स्पून ऑफ जिंजर कार्लिक पेस्ट और यह 4 तेबल स्पून ऑफ टोमाटो पेस्ट यह 1 टीटीटीटीटी अश्लाइस हैं धर यह 1 तेबल स्पून ऑफ चुछ्यटीटेबल स्पून ऑफ टीटीटीटीटी फेस्पून अप्राइस आटीटीटी ऐ भी तेबल स्पून ऑफ धनिए पोड़ ऑर यह जो है यह यह गरम मसाला पॉड़र है औल आव though और यह अदो तीन टिमाटो वैसे भी डालूंगी यह टिमाटो स्लाइसिस हैं टिमाटो पेस्ट है सॉल्ट है जंगर कालिक पेस्ट है और यह और यह अब हो रहीं है कभाब जिए मुठी कभाब मैंने आपको बताया थे कल बनाकर ये मुठी कबाब मैं तल रही हूं अभी और इसमें कौल का धूँंगी कौले का धूँआ तो ये कौला मुठी कबाब कड़ाई बनाओंगी बनाुए मैं अगर आज इसका मैं अभी मसाले त्यार करऊँगी अभी ये हो जाएं कबाब तो फिर मैं इनको रख लेती हूं ताके इनको fry इसलिए करें हूं कि यह अंदर जाकर टूटे नहीं और यह सारे इंग्रेडियन्स यह सब इंग्रेडियन्स हैं इस अल दे इंग्रेडियन्स लेट्स किस्टार्टिट टूमाटो पेस्ट वन टी स्पून आफ सॉल्ट वन टेबलिस्पून सब्स जिनजर गर्लिक टेस्ट वन टी स्पून गल्रिक लाइज़ स्व्चेत उनीए कोईल्टेड्वूइक्द व्लग्रेड़ के मस्कोईल समाटत। किसीी अ ऩुज़ेयक्श्ट्र टूमाटो और या बस कने देखं़ तो ये त्याइब इतकी है राध मिन्हें डायद किया हूट है कि अल्टव तो अए उल्टव तरन फर आंपू आप लाध में ये तूसम्हा है जो जो पदें आप rewrite में 2-3 अलॉस्पून वाध मेने किया है यह देखें और यह oil गयती गरम होता है heat the oil and add onion cook till soft heat the oil and add onion onion slices cook till soft अपिर नेखें छोएजिक बत्स पूर जियुक्त्राटिर नेखें onniyan रेखेंड और जिंजर गर्लिक पेस्ट चामिट करूंगी और भी कबाब ताल नेखें कबाब दॉपर अपिर दुऑं उत्वर में कीवूद कॉल करने जाते हैं अगाल को आपक अपस्टेजमेंग करेया करेब आr मेलाइक blir कराएक अब ये मैंने आपक Heated the oil, add onion, cook till onion light golden or soft, then add ginger-garlic paste. ये थोड़ी ती onion thoft होती है, तो फिर मैं बताती है. के जोड़ी तीका है, तो शांना, कि जोड़ीई दूआ ने finest- deb Shot Top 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 buff गोल्डन हो गई है तो मैं अब इतमें जिंजर गार्लिक पेस डालने लगी है और फिर मैं इसमें तमाम मसाले जो हैं शामिल करूंगी यह तौल्ट ट्रश एड पैपर रेड पैपर पॉड़र तमाम मसाले यह देखें हम मैं इसमें यह जिंजर गार्लिक पेस डालने लगी है तोष खुड़र पालिक पेस जिंजर है पालिक झार्लिक यह ते प्यालने लगी है तोष प्प्रेस्टन का स्ट्चिछ पोग्या पीदेखें है जिन्जर काली पेस में शामिल कर दिया थोड़ी जेर पकाना है इसको वन मिनट और फिर समाम मसाले इसमें शामिल करूंगी नहीं यह देखें और अब मैं इसमें यह तोर्ट दालने लगी तोर्ट वन टीक स्पून अव तोर्ट और वन अब टीक स्पून अव रड़ पादर और वन टेबल स्पून अव प्रच्छ रड़ पादर यह और इसमें हल्टी पादर और धनिया पादर शामिल की है गरम मसाला मैं अभी थोड़े देर बाद शामिल करूंगी अभी मैंने ये लाग मसाला हुए तपीरे शामिल कर दी है गरम मसाला मैं आकर में शामिल करूंगी ये सारे मसाले में शामिल कर दी हैं तरह से हुआ नम assume had डाना जैन पादर एक दम राणाल मैं शामिल कर देता हुआँ थोड़ी में ज है भी ये नदिथे ठीमाटर भी यकल्मिलड़ी और तृरी कनले में कर देदियों इसमें डालाओंगी ये तोड़ी कर देती हूं छाएल बीड़ाद है असारीटर बीड़ा सबसे आखिर में कबाब डालूंगी और फिर में कोईले का दूँआ दूँगी यह टिमाटर भी शामिल कर दिया है तुमाटर पेस्ट भी है, यह टिमाटर भी शामिल कर दिया है यह टिमाटर पेस्ट भी शामिल कर दिया है यह टिमाटर भी शामिल कर दिया है यह टिमाटर भी शामिल कर दिया है यह अब योगर्ट भी शामिल करने लगी हो मैं हिला लें ताके जो योगर्ट है वो फटे ही यह जोगर्ट भी शामिल कर लिए अची तरह से इसको हिला लेती हूं मैं टोमाटर सॉफ्ट होते हैं तब तर मैं कबाब इसमें शामिल कर दूँगी अब इसमें मैं यह गरम मसाला भी शामिल कर लिए अब इसमें मैं यह गरम मसाला भी शामिल कर लिए और इसको टू-टू-3 मिनिट पकाएं इसको पकने देना है और फिर मैं इसमें कबाब शामिल कर दूँगी अब इसमें डाल देती है यह गरम मसाला भी शामिल कर लिए था मैंने और मैं इसमें लिए और फिर में ठाल के दूखना धूट कर में पकने दूखना दंगी मैं अब धायको टूख सबिक निजाल की कभीशा प्लेना है और यह गरम मैं यह जाल कीन अचले कब का यह लिए भी शामिल आज मुठी कबाब कड़ाई बना रही थी मैं यह भी दो तीन कब मसाला भून जाए तो फिर मैं वो कबाब शामिल करके और फिर जो है मैं इसको और दो तीन मिन पकाऊंगी और बाद में कोईले का दुआ भी देना है प्राण जाए तो तो अब मैं यह जो है नियुक्ति कबाब शामिल करीं तो फिर आख़र में मैं इसमें पक जाएंगे और फिर आखिर में मैं मैं इसमें कोईले का दुणा दे दूंगी अब इसको अब ये कबाब शामिल कियें तो इसको खिलाएं नहीं ताके ये टूते नहीं तो कवर दे लिट एंड कुक मॉर 2-3 मिनट मैंने अब इसमें मुठी कबाब शामिल कर दियें तो अब ढ़कना ढ़के इसको और मजीद 2-3-5 मिनट पकाना है इसको पानी हलका सा और डाम डाल लें इसमें ताके अच्छी तरह से कबाब लें पक जाएं और फिर आकर मैं ये देखें अब ये मैं कोईला देक ने रख दिया है आग पे ये होता है तो फिर मैं हंडिया में फाइल पेपर रख और फिर थोड़ा सा ओईल डालूंगी ये देखें और हो गए है ये देखें पक जाए पट्राइब अधकना धकती है था मैंने कोईला का ये कोईला रखा वाइल के उपर और इसको 20 मिनट के लिए धक देना है और फिर धकना मैं हटाऊंगी तो ये कोईला का धूँए इसमें आ गया होगा कढ़ाई में ये देखें कोईला आंक के से अठाके वह धक चुका है तो फिर मैं अब ये फाइल रखी है मैंने फाइल और उसके उपर कोईला रखूंगी और मैं थोड़ा सा आईल डालूंगी ये देखें धकना न किसे अब यूट के सुपिन थेखेंगे तो इसमे न फैसे भीन का धूँगी और नन चापाटी के साथ तैयार होगा नान रखू करें देख ड़गी तो कोईला मुठी कबाब कढ़ाई तरभी तैयार हो जाएगी कराई बिलकुल तैयार है मैं कुईला यह फटा दूंगी इस निकाल दूंगी इसमें आगिया यह कोईले का तो अब यह बिलकुल हो गई यह तैया। कराई बिलकुल तैयार है, अब यह डिश आउट करके दिखा कोईला कढ़ाई ये मुठी कबाब कढ़ाई तैयार होगी है ये जिंजर स्राइसी टाले हैं और ग्रीन चीली तर हरा धनिया के साथ सर्फ करें और नान और चापाती के साथ सर्फ करें होट अजिख भेंद तैंट ओ के रंट करें तारशिंग है यत अप्रोटे जू skating एंट य्ट किरी जब स्झा से खिरह जहते-ंथ इक्षब करने खाएंड पर आपकल में। झाल झाल